प्रदेश के मुख्यमंत्री नायब सेनी खर्याणा के विकास कारे के लिए कई बड़े सोगात प्रोदान करते रहते इसी खड़ी में मुख्यमंत्री नायब सेनी ने पानीपत में 227 करूर रुपे से अधिक की लागत के 32 परियोचनाओं का उदखाटन और शिला न्यास किया इसके लावा मुख्यमंत्री ने पानीपत शेहरी विदान सबाश्रत्र में विकास कारे के लिए 10 करूर रुपे और पानीपत ग्रामिन विदान सबाश्रत्रों के लिए भी 10 करूर रुपे की राशी मनजूर करने की घोशणा की मुझे पानीपत के बढ़ते हुए विस्तार के साथ साथ यहां पर बुनियादी सुविधाओं का भी बहुत जुरूरी है इसलिए आज लगभग जो 227 क्रोड 83 लाख रुपे के विकास कारिया हुए हैं इन में से मुझे यह आप लोगों को बताते हुए बड़ी खुसी हो र उद्गाटन भी किये हैं सिला न्यास भी किये हैं जिसमें लगभग उन्नी परियोजनाओं का उद्गाटन हुआ है उन्नी ऐसे कारिया हैं जिनका हमने उद्गाटन 36 क्रोड 55 लाख रुपे की लागत से हमने इन 19 परियोजनाओं का आज उद्गाटन किया है यह पानीपत क लोगों को समर्पित की हैं मुझे ये भी खुशी है कि 158 क्रोड रुपे की लागज से 12 प्रयोजनाओं का हमने सिला न्यास भी किया है ये विकास में एक बड़ी गती से ये पानी पत भी आगे बढ़े इसके लिए हमारी सरकार मजबूती से लगातार विकास कारियों में तेजी लाए हुए है इस उसर पर मुख्यबंतरी नायप सिंग सैनी ने कहा कि पछले करिब 10 वर्षों में प्रधान बंतरी नरिंद्र मोदी के नित्रितों में प्रदेश में डवल इंजन के सरकार ने एक ऐसी विवस्था कायम की है जिसमें हरवर के कल्यान के लिए कारे किया गया है और प्रदेश के विकास को नए आयाम दिये गए है वर्तबान सरकार के लगभग 10 साल का कारेकाल पिछले सरकारों के 48 वर्षों पर भारी पड़ा है जोतने विकास के कार्य इस सरकार के कारेकाल में हुए है उतने पहले कभी नहीं हुए कल्यान की योजनाओं में भी बड़ा भेद भाव होता था और इस परकार की चर्चाएं वो रहती थी कि वह एक इक्षेत्र का काम हो रहा है बाकी पूरे परदेश की अंदेखी की जा रही है प्रंतु बिना भेद भाव के पूरे हर्याना परदेश का समान रूप से विकास अ हमारी लगातार हर्याना परदेश को आगे बढ़ाने का काम कर रही है जब हमने 2014 में परदेश की जनसेवा का दाईतव ग्रहन किया था तो हमारे सामने कई चुनोतियें थी हमें विरासत में समेंदर हीन परसासन मिला था हमें जर जर अर्थ ववस्था मिली सहकारी ढाचा त था स्वार्जनी क्शेत्र के उपकरम गाठे में चल रहे थे विकास और नौकरियों में क्शेत्रवाद और भाई भती जवाब का बोल वाला था हमारी सरकार ने पौने दस वर्सों में महाननिया परदान मंतरी नरेंदर मोधी जी के ओज़श्वी मार्दर्शन में सब का सा सब का विकास के मूल मंतर और पंड़ दिन द्यालू पाद है जी के अंतोध्या के दर्शन पर चलते हुए पुरे परदेश की इन पौने दस वर्षों में तस्वीर बदलने का काम ये हमारी सरकार ने किया है इतना ही नहीं उख्यमंतरी नायब सैनी ने कहा कि राज्यसरकार ने ग्राम विकास में तेजी लाने के लिए पंचायतों को कई नई श्रक्तियां दिये राज्यसरकार नई सोच, नई विजन और कठोर परिश्रम से हर्याने के विकास को एक नई दिशा और गती दे रही ताकि इस समाच का हर वर्ग खुशहालों और हर्याने विकास की नई बुलंदियों को छुए Special Disc Jonathan TV